So welcome guys today's topic pistil अर्थात स्त्रीकेसर, है ना। तो हम लोग जानते हैं पुष्पीय जनन अंग के बारे में। एक तो हम लोग जानते हैं पुमंग, पुमंग, और एक दूसरा हम लोग जानते हैं जायांग। पुमंग के बारे में समझा चुका हूँ, पुमंग की इकाई को पुंकेसर कहते हैं, ठीक है। उसी तरह होता है जायांग, गनेजियम। जायांग, जायांग की इकाई को हम लोग बोलेंगे स्त्रीकेसर। पुमंग की इकाई को पुंकेसर कहते हैं, जायांग की इकाई को क्या बोलते हैं, स्त्रीकेसर कहते हैं, ठीक है। तो ये पूरा कंप्लीटली हम लोग संरचना पढ़ने वाले हैं स्त्रीकेसर का, पिस्टिल का, है ना। तो इसके लिए आप लोग शुरुआत कहाँ से पॉइंट डालिएगा, मादा जनन अंग, या इसको हम लोग मादा जनन अंग ना डालकर डायरेक्टली हम लोग डाल सकते हैं स्त्रीकेसर। क्या डाल सकते हैं, स्त्रीकेसर। स्त्रीकेसर के अंतर्गत जो संरचनाएं आती हैं उसी को हमको पढ़ना है। पहला तो ये मेन संरचना यहाँ पर आती है अण्डप, Ovule, ठीक है। इसको हम लोग अण्डप को और कार्पल भी कहते हैं, है ना। तो यहाँ पर आपको पॉइंट पहला नंबर का डालेंगे स्त्रीकेसर। क्या डालेंगे, स्त्रीकेसर। स्त्रीकेसर में पहला आप लोग डाल लेना है अण्डप। क्या डाल लेना है, अण्डप, ठीक है। या तो अण्डप नहीं डालते तो केवल स्त्रीकेसर बस डाल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। हाँ चलिए, तो स्त्रीकेसर डालिए पहला पॉइंट, और हम लोग पहला पॉइंट में चलते हैं। स्त्रीकेसर जायांग की इकाई होती है, अभी मैंने बताया स्त्रीकेसर क्या होती है, जायांग की इकाई होती है, तथा यहाँ पुष्प के मादा जनन अंग का प्रतिनिधित्व करती है, ये भी क्लियर हो गया है। किसी पुष्प में स्त्रीकेसर, जो स्त्रीकेसर है वह, है ना, एक या अधिक अंडपों से मिलकर बना होता है। अण्डप ये वाला जो भाग हम लोग ऐसे जो भाग देखें हम लोग ऐसे लास्ट में, इसको अंडाशय बोलते हैं, और अंडाशय के अंदर में होता है अण्डप। क्या होता है, अण्डप, ठीक है। तो ये एक भी हो सकता है, एक से अधिक भी हो सकता है, ये जो अण्डप है वो, ठीक है। तो इस तरीके से जायांग की इकाई होती है तथा यह पुष्प के मादा जनन अंग का प्रतिनिधित्व करते हैं। किसी पुष्प में स्त्रीकेसर एक या अधिक अंडपों से मिलकर बना होता है, ठीक है। स्त्रीकेसर आधार से शीर्ष तक तीन भागों में बढ़ता है। कितने भागों में बढ़ता है, तीन भागों में बढ़ता है। चलिए तो तीनों भाग को हम लोग देखते हैं, है ना, तीन भागों में बढ़ता है ना इस तरीके से। वो देखिए पहला भाग है सबसे ऊपर का भाग को बोलते हैं हम लोग वर्तिकाग्र, स्टिग्मा। क्या बोलते हैं हम लोग, स्टिग्मा। दूसरे भाग को बोलते हैं वर्तिका, स्टाइल। क्या बोलते हैं, स्टाइल। और तीसरे भाग को बोलते हैं हम लोग अंडाशय। इसको अंदर को नहीं, अंदर को अंडा बोलेंगे, इसको अंडाशय, तो अंडाशय ओवरी। बस इस तीनों को हम लोग को डिटेल करना है। पहला आता है वर्तिकाग्र, ये किसके अंतर्गत आ रहा है भाई, इस तरीके से अंडा मत डालिए पॉइंट, ठीक है, इस तरीके से डाल देना पॉइंट, है ना। तो अब यहाँ पर वर्तिकाग्र है, अब वर्तिकाग्र क्या है, बस आपको इसको देखकर इसका डिटेल्स लिखना है, इतना दिमाग तो आपको भी लगाना है कि ये, ये पूरा क्या है, एक्चुअली में कहा जाए स्त्रीकेसर है मान जाए, ठीक है, और इसको हम लोग बोलते हैं अण्डप। तो एक्चुअली में ना अधिकतर जगह ना पूरा कम्प्लीटली अंडा भी बोल देते हैं इसको, तो अण्डप का शीर्ष भाग ऐसा बोलते हैं, लेकिन मैं स्त्रीकेसर का यूज़ करूँगा, ठीक है। तो वर्तिकाग्र हम क्या करेंगे हम लोग कि स्त्रीकेसर का, ठीक है, स्त्रीकेसर का शीर्षस्थ हिस्सा, शीर्षस्थ हिस्सा जो कि प्रायः वर्तिका का शीर्षस्थ हिस्सा होता है, वर्तिकाग्र कहलाता है। इतना बस पॉइंट लिखना आप लोग कि ये जो स्त्रीकेसर है या अण्डप है, इसको अण्डप बोलते हैं, अण्डप का, अण्डप का शीर्षस्थ क्षेत्र या तो स्त्रीकेसर का शीर्षस्थ क्षेत्र जो कि प्रायः वर्तिका के शीर्षस्थ हिस्सा के रूप में होता है, वर्तिकाग्र कहलाता है। कंप्लीट एक लाइन में। दूसरा वर्तिका क्या करोगे, वर्तिकाग्र तथा अंडाशय के मध्य स्थित है ना तंतुनुमा भाग को हम लोग क्या बोलते हैं, वर्तिका। इसको अंडा भी बोलते थे ना, कार्पल्स, कार्पल्स, कार्पल्स भी बोलते हैं, पूरा कंप्लीटली बता दिया हूँ, है ना। तो यहाँ पर क्या बोल रहा हूँ मैं वर्तिका के बारे में, वर्तिकाग्र तथा अंडाशय के मध्य स्थित तंतुनुमा भाग को वर्तिका कहते हैं। बस खत्म दोनों का, ठीक है। तीसरा चलते हैं अंडाशय, है ना। अण्डप के सबसे नीचे वाला भाग, ये पूरे को अण्डप बोलेंगे, मतलब सीधी बात बोलेंगे कि ये जो स्त्रीकेसर है उस स्त्रीकेसर के सबसे निचले भाग, फूले हुए भाग को अंडाशय कहते हैं। ये तीनों का एक एक लाइन में बस लिखना है आपको, ठीक है। तो ये तो हो गया मादा जनन अंग की जानकारियाँ, किसको क्या क्या बोलते हैं, ठीक है। अब लोग हम लोग चलते हैं शुरू से, किस किस में चलना है उसको देखिए, है ना। हमको अभी चलना है, पहले नंबर का बता देना था अण्डप, तो अण्डप की ज़रूरत नहीं है अपने को, है ना। अभी हम लोग सेकंड नंबर में चलेंगे किस में, बीजांड में, अण्डप के यहाँ पर सबसे नीचे भाग में चलेंगे हम लोग, ठीक है, बीजांड की संरचना में, है ना। तो हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन आता है, बीजांड की संरचना को समझाइए। अभी बीजांड की संरचना बोला जाएगा तो इस चित्र बस को बताना है, ठीक है। तो बीजांड का संरचना, इसको हम लोग बोलते हैं गुरुबीजाणुधानी। तो आपका क्वेश्चन ये बन सकता है कि आवृत्त बीजियों के बीजांड की संरचना को समझाइए, और या तो गुरुबीजाणुधानी को समझाइए। गुरु बीजाणु अलग है और गुरुबीजाणुधानी भी अलग है, ठीक है। तो यहाँ पर बीजांड की संरचना को समझाइए और बीजांड के प्रकार को समझाइए। बीजांड के किसको, प्रकार को, Types of Ovule, ठीक है। तो बीजांड की संरचना के लिए हमको बहुत सारे नाम, नया नया नाम मिलेगा, उसको देख लेंगे हम लोग, है ना, क्या क्या बोलते हैं उसको। फिर हम लोग चलते हैं बीजांड के संरचना में। चलिए तो ध्यान से देखिए मैं किस क्षेत्र को क्या नाम दे रहा हूँ। ये पहला नाम है, इसका नाम है फ्यूनिकल, फ्यूनिकल, फ्यूनिकल्स बोल सकते हैं इसको, ठीक है। इसको हम लोग बोलेंगे, ये वाला भाग को बोलेंगे हम लोग हाइलम, ठीक है। इस क्षेत्र को बोलेंगे हम लोग चेलाजा या चेलाजल बोलते हैं उसको, चेलाजल क्षेत्र बोलते हैं उसको, ठीक है। निभाग क्षेत्र, निभागीय क्षेत्र बोलते हैं इसको, निभाग लिख देना, ठीक है। अब, अब ये, ये संरचना को छोड़िए, इस संरचना में चलते हैं। इसके इस, इस जगह ना तीन कोशिकाएं होती हैं एक्चुअली में, है ना, उसको बोलते हैं एंटीपोडल्स। क्या बोलते हैं? एंटीपोडल। क्या बोलते हैं भाई? एंटीपोडल, ठीक है। अब यहाँ पर बीच में एक और केंद्रक होती है, यहाँ पर तीन होता है ऐसे, यहाँ पर एक, एक केंद्र होती है, उसको बोलते हैं हम लोग न्यूक्लियस। एक्चुअली में तो सबको कम्प्लीटली न्यूक्लियस बोल देते हैं, लेकिन यहाँ पर डेफिनेटिव न्यूक्लियस ऐसे बोलते हैं इसको, ठीक है, न्यूक्लियस। अब नीचे ले आए तो इसको पूरा भ्रूणकोष कहते हैं। क्या कहते हैं? भ्रूणकोष। तो भ्रूणकोष मतलब एम्ब्रायोसेक, एम्ब्रायोसेक, ठीक है। और ये जो नीचे में फिर यहाँ पर दो तीन संरचना होती है एक्चुअली में, तो तीन में सबसे ऊपर वाले को हम लोग बोलेंगे एग, ठीक है। और यहाँ दो और होती है, दो संरचना, एक और ये दो, तो दोनों को एक साथ हम लोग बोलते हैं सैनर्जिड, सखी कोशिकाएं बोलते हैं इसको, ठीक है जी। और ये जो वाला भाग दिख रहा है इसको बोलते हैं हम लोग माइक्रो, माइक्रोपाइल क्षेत्र, ठीक है, बीजांड द्वार। अब आपको बहुत जगह कंफ्यूजन क्या होगा कि ये कौन सा क्षेत्र है। देखिए ये मान जाए एक चित्र बना रहा हूँ इसमें, तो ये शीर्ष क्षेत्र है, ये, ये आधारी क्षेत्र है, है ना। तो इसका शीर्ष क्षेत्र ये है नहीं, इसका शीर्ष क्षेत्र ये वाला भाग है। क्लियर हो गया। ये इसका आधारी क्षेत्र है पूरा। इधर को हम लोग बोलेंगे यहाँ से यहाँ को भी हम लोग आधारी क्षेत्र ही बोलेंगे। उसके बाद इसको मध्य क्षेत्र, इसको शीर्ष क्षेत्र ये है। ये जो चेलेजल लिखा हूँ ना, ये जगह क्या है, आधारी क्षेत्र है, ठीक है, याद रखिएगा।
चलिए तो चलते हैं बीजांड के संरचना में। बीजांड को गुरु बीजाणुधानी भी कहते हैं। भैया पहले से मैंने बता दिया था भाई, बोलना मत बाद में ना, गुरु बीजाणु धानी भी कहते हैं क्योंकि इसी के अंदर मादा युग्मक या गुरु बीजाणु स्थिर रहता है। बीजांड के अंदर गुरु, गुरु बीजाणु स्थिर रहता है, माइक्रोस्पोर बोलते हैं उसको, ठीक है। बीजांड जिस वृंद की सहायता से, जिस वृंद की सहायता से जरायु से जुड़ा रहता है। देखिए मैं संरचना बताता हूँ, जैसे पुष्प है, ऐसा पुष्प होता है तो पुष्प का सबसे नीचे वाले भाग को बोलते हैं हम लोग जरायु। क्या बोलते हैं? जरायु, है ना। उसी से जुड़ा रहता है ये बीजांड। तो कैसे जुड़ा रहता है उसे बता रहा हूँ कि बीजांड जिस वृंद की सहायता से जरायु से जुड़ा रहता है उसे बीजांड वृंद कहते हैं। क्या कहते हैं? बीजांड वृंद, ठीक है। तो यहाँ पर जो संरचना दिख रही दिखाई दे रही है उसको देखिए, ये, ये कहाँ पर, हाँ ये फ्यूनिकल, क्या नाम इसका है? फ्यूनिकल, फ्यूनिकल्स बोलते हैं, फ्यूनिकल लिख सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो बीजांड जिस वृंद के माध्यम, ये पूरा बीजांड है, ये बीजांड जिस वृंद की सहायता से जरायु से जुड़ा रहता है, जरायु से जुड़ा रहता है, नीचे जरायु है, जरायु से जुड़ा रहता है, उसे बीजांड वृंद कहते हैं। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? बीजांड वृंद, ठीक है। बीजांड वृंद जिस स्थान पर बीजांड से जुड़ा रहता है, ये हो गया बीजांड, बीजांड वृंद, इसका नाम हो गया बीजांड वृंद। तो बीजांड वृंत जिस स्थान पर बीजांड से जुड़ा रहता है वह नाभिक कहलाता है। ये दिख रहा है यहाँ पर, ये संरचना यही से जुड़ा हुआ है ना, ये बीजांड है वो इन्हीं जगह से, इसका नाम है हाइलम नाभिक। क्या बोलते हैं उसको? नाभिक कहलाता है, ये नाभिक कहते हैं, ठीक है। रिपीट कर सुन लीजिएगा। बीजांड के केंद्रकीय मृदुतकी भाग को, ये जो बीजांड है उसके केंद्र की मृदुतकी भाग को बीजांड काय कहते हैं। क्या कहते हैं? बीजांड काय कहते हैं। तो ये पूरा संरचना आपका कहलाएगा बीजांड काय, ठीक है। क्या कहलाएगा ये? बीजांड काय, है ना। बीजांड काय है, थोड़ा सा यहाँ का डिटेल्स आप लोग लिख लेना, है ना। बीजांड काय प्रायः दो परतों में स्थित आवरण से घिरा रहता है। ये जो बीजांड है दो परत, ये पहला परत हो गया, ये दूसरा परत हो गया, ये पहला परत हो गया, ये दूसरा परत हो गया। तो बीजांड काय प्रायः, यहाँ का डिटेल आप लोग लिख लेना। बीजांड काय प्रायः, बीजांड काय या तो बीजांड काय मत लिखना, बीजांड बस को लिखना, बीजांड काय अंदर को बोल देंगे हम लोग ना, ठीक है। केंद्रीय मृदुता के भाग को बीजांड काय कहते हैं, है ना, है ना। अब आगे क्या लिखना है कि बीजांड, ये पूरा पूरा भाग ना, बीजांड प्रायः दो परतों में स्थित, एक परत या दूसरा परत, दो परतों में स्थित आवरण से घिरा रहता है। और बीजांड के आवरण को हम लोग बोलते हैं अध्यावरण। क्या कह रहते हैं? अध्यावरण। उसको हम लोग बोलते हैं इंग्लिश में इंटेगमेंट, ठीक है, क्या बोलते हैं हम लोग? इंटैगमेंट। ये जो आवरण है उसको बोल देंगे हम लोग इंटैगमेंट। ठीक है, अब आगे चलते हैं हम लोग। ठीक है, यहाँ तक तो लिख लेंगे। बीजांड के बाहरी अध्यावरण को, सबसे अंदर बाहर के आवरण को, ठीक है, बीजांड के बाहरी अध्यावरण को बाह्य अध्यावरण तथा आंतरिक अध्ययन। देख दो अध्ययन है, एक ये, ये बाहर वाला है और एक अंदर वाला है। दो बनाए हो ना मैंने, दो बनाए हैं, चित्र में भी देख लीजिए आप लोग, है ना, स्पष्ट देखिएगा, दो दो आवरण होता है उसका। ठीक है, तो बीजांड के बाहरी अध्यावरण को बाह्य अध्यावरण तथा आंतरिक अध्यावरण को अंतः अध्यावरण कहते हैं। सीधी बात। अध्यावरण बीजांडों के बीजांड काय को पूरा नहीं ढकते हैं। ये नीचे वाला जो भाग है उसको बोलते हैं बीजांड काय। क्या बोलते हैं? बीजांड काय। ठीक है, तो अध्यावरण, ये जो अध्यावरण है, ये दोनों अध्यावरण है, ठीक है, वो इधर मैं जगह छोड़कर बनाया हूँ, यहाँ पर देख रहे हो आप लोग भाग। तो अध्यावरण बीजांड के बीजांड काय को पूरी तरह नहीं ढकते, इसी स्थान को बीजांड द्वार कहते हैं। क्या कहते हैं? बीजांड द्वार, जिसको बोलते हैं माइक्रोपाइल। ये वाला जो भाग दिख रहा है ये माइक्रोपाइल। ठीक है, तो क्या बोला जा रहा है कि अध्ययन बीजांडों के बीजांड काय को पूरी तरह नहीं ढकते, इसी स्थान को बीजांड द्वार या माइक्रोपाइल कहते हैं। ठीक है, आगे चलिए। बीजांड आधारी भाग जो नाभिक के ऊपर स्थित होता है। देखिए बीजांड का आधारी भाग मैंने बताया था, ये शीर्ष भाग है, ये आधारी भाग है। यहाँ पर देखिए चैलेजा लिखा हूँ मैं, निभागी क्षेत्र लिखा हूँ ना मैं, ठीक है। यहाँ पर हाइलम है, नाभिक है, उसी को बताया जा रहा है। ठीक है कि बीजांड का आधारी भाग जो नाभिक के ऊपर स्थित होता है तथा जहाँ से अध्यावरण विकसित होते हैं, वहीं से अध्यावरण विकसित होते हैं, निभाग कहलाता है। मैंने बताया था निभाग, ठीक है, चैलेजल है ना। बीजांड द्वार के पास स्थित बीजांड का है, ये जो सबसे नीचे में बीजांड द्वार है, ये बीजांड द्वार है, यहीं पर कौन है? बीजांड का है। ठीक है, तो बीजांड द्वार के पास स्थित बीजांड का क्षेत्र में, बीजांड का क्षेत्र में उसी के कोशिकाओं से विकसित होने वाले विशिष्ट रचना को भ्रूणकोष कहते हैं। मतलब यहाँ से जो ये संरचना बनेगी, ये जो संरचना बनेगी, ये बीजांड का है जो संरचना बनेगी, यही कहलाएगी भ्रूणकोष कहलाएगी। क्या कहलाएगी? भ्रूणकोष। लेकिन हम लोग अभी क्या किसकी संरचना पढ़ रहे हैं? अभी हम लोग किस संरचना पढ़ रहे हैं? बीजांड की संरचना पढ़ रहे हैं। ठीक है, अब उसको भ्रूणकोष कहते हैं तो जान गए। तो थोड़ा बहुत भ्रूणकोष के बारे में भी बताते हैं कि प्रत्येक भ्रूणकोष के निभागी क्षेत्र में, अब इसको मैं ऊपर तो चित्र इसलिए नहीं बता सकता, इसको केवल भ्रूणकोष बस का चित्र बता रहा हूँ मैं, ठीक है। ऐसा था ना बीजांड था ना ऐसे, उसके जस्ट अंदर के अवस्था को, ठीक है। तो भ्रूणकोष के जो निभागी क्षेत्र, इसको बोलते हैं निभागी क्षेत्र। निभागी क्षेत्र में प्रतिमुख कोशिकाएं होती हैं। क्या होती है? प्रतिमुख, जिसको मैंने आपको चित्र में बता दिया था एंटीपोडल करके, प्रतिमुख कोशिकाएं होती है, ठीक है। तथा बीजाणु द्वार क्षेत्र में, ये नीचे वाले क्षेत्र में, बीजाणु द्वार क्षेत्र में अंड उपकरण होते हैं। मैंने बताया था तीन ऐसे, एक और दो, इसको तीनों को अंड उपकरण कहते हैं, लेकिन एक को अंड कहते हैं और दूसरे दोनों को क्या बोलते हैं, सैनर्जिड। क्या बोलते हैं, सैनर्जिड। तो बीजाणु द्वार क्षेत्र में अंड उपकरण होते हैं, ये तीनों को एक साथ अंड उपकरण बोलेंगे, ठीक है। अंड उपकरण के अंतर्गत एक अंड, एक अंड तथा दो सहायक कोशिकाएं कहलाती है, सखी कोशिकाएं बोलते हैं इसको, सैनर्जिड। क्लियर हो गया। चलिए अब चलते हैं हम लोग बीजांड के प्रकार, Types of ovule, ठीक है। ओवरी मत बोल देना, ओवरी मतलब अंडाशय होता है, अभी हम लोग बीजांड पढ़ रहे हैं ना। तो बीजाणुद्वार तथा बीजाणुद्वार मतलब क्या है, माइक्रो, माइक्रो पाइल क्षेत्र को हम लोग बोलते हैं बीजाणु द्वार, और चेलेजल को हम लोग बोलते हैं, चेलेजा को हम लोग क्या बोलते हैं, निभागी क्षेत्र। तो बीजाणु द्वार और निभागी क्षेत्र की स्थिति के आधार पर बीजांड को निम्नलिखित भागों में बांटा गया है। पहला चलते हैं ऋजुवर्ती बीजांड। किसमें चलते हैं हम लोग, ऋजुवर्ती बीजांड आर्थोट्रोपस Ovule, ठीक है। तो इसका मैं डिटेल तो लिखूंगा नहीं, आपको ध्यान से सुनना है और चित्र देखकर बनाना है। तो इस प्रकार का बीजांड सीधा होता है, दिख रहा है आपको, इस प्रकार का बीजांड क्या होता है, सीधा होता है। इसमें बीजांड वृंत, फ्यूनिकल बोलते हैं उसको, इसमें जो बीजांड वृंत है, बीजांड वृंत निभाग, निभाग मतलब हम लोग बोलते हैं चेलेजल को बोलते हैं, चेलेजा को बोलते हैं। और एक होता है अंडद्वार, अंड अंडद्वार मतलब क्या होता है, माइक्रोपाइल, क्या बोलते हैं, माइक्रोपाइल। तो ऋजुवर्ती बीजांड का डिटेल देखिए कि इस प्रकार के बीजांड सीधा होता है, इसमें बीजांड वृंत, निभाग और अंडद्वार एक सीधी रेखा में स्थित होता है। ये ऋजुवर्ती बीजांड कंप्लीट, ठीक है। चलिए तो दूसरा हम चलते हैं प्रतीप या अधोमुखी बीजांड। प्रतीप या अधोमुखी बीजांड है ना, यहाँ पर संरचना बनाई गई है, देखिए। इम्ब्रायोसेक को मैं भूल गया, यहाँ पर इम्ब्रायोसेक बनाते हैं, भ्रूणकोष जी। हम्म, चलिए तो प्रतीप अधोमुखी, तो इस प्रकार का बीजांड उल्टा दिखता है। उल्टा दिखता है मतलब देखिए वो सीधा था, ये उल्टा हो गया है, मतलब ये शीर्ष क्षेत्र नीचे हो गया है और आधारी क्षेत्र है वो ऊपर हो गया है, ठीक है। तो इस प्रकार का बीजांड उल्टा दिखा है। इसमें बीजांड शरीर लगभग 180 अंश से घुमा रहता है। अरे भाई ऐसा है, 180 अंश मतलब जानते हो ना, यहाँ से ऐसे इधर पूरा घूम जाता है। तो अगर ये ऐसे सीधा रहता ना तो उल्टा हो गया पूरा कम्प्लीटली, तो 180 अंश में घूम से घूम जाता है, जिसके कारण बीजांड वृंत, ये जो फ्यूनिकल है, बीजांड वृंत तथा नाभिक, नाभिक मतलब ये ऐसे घूम के ऐसे आ गया है ना, यहाँ पर नाभिक होता है हाइलम, ठीक है, हाइलम जी, ये फ्यूनिकल और ये हाइलम, यही पास हाइलम है, जबकि हाइलम ऊपर जाता है, यही पास हाइलम है। तो इसमें बीजांड वृंद तथा हाइलम है ना, हाइलम मतलब नाभिक, इसमें बीजांड वृंद तथा नाभिक पास पास आ जाते हैं, दोनों जने पास पास आ जाते हैं, ठीक है, एवं संयुक्त होकर रैफी का निर्माण करते हैं। इस प्रकार द्विबीजपत्री पौधे में सबसे ज़्यादा मिलता है। रैफी मतलब क्या होता है? रैफी मतलब ये दोनों जब एक साथ जुड़ जाती है तो इसको, ये देखिए, इसको मैं एकदम अच्छे से बना रहा हूँ, ये, ये वाला पॉइंट है, ये फ्यूनिकल है, और फ्यूनिकल के बाद ऐसे यहाँ से जाता है और यहाँ होता है, ये होता है हाइलम। क्या होता है? हाइलम। लेकिन यहाँ पर ये मुड़ जाता है, मुड़ने का ना हाइलम है ना, ऐसे ये, ये हाइलम और ये फ्यूनिकल दोनों एक जैसे जुड़ते हुए दिखाई देता है, उसको रैफी, ठीक है, का निर्माण करते हैं, बोलते हैं, ठीक है, ओके, रैफी, क्लियर, कंफ्यूज ना होना, ठीक है। तो प्रतिप अधोमुखी में क्या बताया मैंने कि इस प्रकार का बीजांड उल्टा होता है, इसमें बीजांड लगभग, बीजांड का शरीर लगभग एक सौ अस्सी अंश घूम जाता है, जिसके कारण जो बीजांड वृंद है और नाभि के पास पास जाते हैं और संयुक्त होकर एक रैफी का निर्माण करते हैं। ये हो गया अधोमुखी बीजांड, ठीक है। आ, अच्छा उदाहरण देना था, ऋजुवर्ती बीजांड का उदाहरण दे देना आप लोग, इसमें आप लोग देना पान, ठीक है, पाइपर को बोलते हैं हम लोग, पान को उदाहरण दे देना, ठीक है। उसी तरह प्रतीप में आप लोग उदाहरण दे देना सेम का, या तो मटर का, या तो चने वगैरह का, ठीक है, अधोमुखी। तीसरा चलते हैं हम लोग अनुप्रस्थ वर्त बीजांड। अनुप्रस्थ वर्त बीजांड, इसमें क्या लिखना है कि इसमें बीजांड है, अक्ष है, वृंद के साथ साथ समकोण पर स्थित होता है। समकोण, नब्बे अंश का कोण को समकोण बोलते हैं, ऐसे होता है नब्बे अंश का कोण ना, इसको ऐसे उल्टा बना दिए हम लोग, ठीक है, ऐसा होता है क्या, उल्टा ऐसे सीधा ऐसे आ रहा है, समझ आ रहा है ना। तो इसमें बीजांड अक्ष है, वो जो बीजांड अक्ष है वह वृत्त के साथ, वृंद के साथ, ये वृंद है, ये वृंद के साथ लगभग समकोण पर स्थित होता है, ठीक है, इसको बोलते हैं अनुप्रस्थावर्त बीजांड, ठीक है, इतना ही लिखना। उदाहरण लिख देना आप लोग प्राइमुला, प्राइमुला का जो पौधा है वो, ठीक है। प्राइमुला नहीं जानते होंगे तो आप लोग नेट में सर्च करिए, उसका चित्र निकल जाएगा, प्राइमुला इमेज करके इन बायोलॉजी। चलिए अब हम लोग इधर को कट करिए आप लोग, हम लोग चलते हैं चौथा नंबर में, अनुप्रस्थ बीजांड में।
है ना, अनुप्रस्थ बीजांग। तो इसमें बीजांड अक्ष के साथ साथ भ्रूण कोष में भी वक्रता बनाती है, मतलब कहा जा रहा है इसको समझने का ध्यान से ना। अनुप्रस्थ बीजांड को हम लोग समझते हैं एम्फीट्रोपस, क्या बोलते हैं, एम्फीट्रोपस। मतलब क्या होता है कि सब में देखना कि जो भ्रूणकोष है यहाँ रहता है, उस वाले में भी देखना भ्रूणकोष को मैं बना बनाया था, मैंने यहाँ बनाया था, देखो, ठीक है। अब इसमें का भ्रूणकोष है वो नीचे में न रहकर क्या हो जाता है, ये चला जाता है ऊपर की ओर। यहाँ देखो ये भ्रूणकोष है वो, ठीक है। तो इसमें बीजांड अक्ष के साथ साथ ये जो पूरा बीजांड है वो अक्ष के साथ साथ भ्रूणकोष में भी वक्रता बना, वक्रता आ जाता है, भ्रूणकोष में भी वक्रता आ जाती है, जिससे कि भ्रूणकोष वृक्काकार हो जाता है। वृक्काकार मतलब वृक्क के आकार का, गोलाकार हो जाता है, ठीक है। इसे हम लोग कहते हैं अनुप्रस्थ बीजांड। लिख लेंगे आप लोग। चौथा, पांचवा चलते हैं हम लोग, पांचवा चलते हैं तो पांचवा देखिए आप, वक्रवर्त बीजांड, ठीक है। वक्रवर्त बीजांड में क्या होता है कि यह बीजांड अपने वृंत पर घोड़े की नाल, देखो ऐसे दिख रहा है ना, घोड़े की नाल ऐसा होता है, ऐसा होता है घोड़े की नाल, ठीक है। तो यह बीजांड, यह बीजांड अपने वृंत पर, ये जो वृंत है अपने वृंत पर घोड़े की नाल की आकृति, घोड़े के नाल की आकृति, घोड़े के नाल की आकृति में स्थित रहता है। बीजांड वृंत तथा नाभिक, ये जो बीजांड वृंत है तथा जो नाभिक है हाइलम है, इससे पास पास होते हैं, लेकिन रैफी का अभाव होता है, रैफी नहीं बनाता है, दोनों जोड़ता है, ठीक है। ये वक्रवर्त बीजांड है, क्लियर। पांचवा होता है कुंडलित बीजांड। तो इतना सारा बीजांड नहीं पढ़ेंगे हम लोग, पांच तक ही कंप्लीट कर लीजिए।